नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel S1 coaching centre में। फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि अगर आप कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए currentaffairs का सेशन जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो आज की वीडियो में हम लोग monthly current affairs में अप्रैल महीने की फुल currentaffairs को देखने जा रहे हैं, ठीक है। जिसमें आज के वीडियो में हम लोग एक अप्रैल से तीस अप्रैल तक जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं मैंने इस वीडियो में कवर किया है, ठीक है। बाकी महीने के वीडियो जिसने नहीं देखे वो ऊपर के आई बटन या फिर चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन क्या है। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन क्या है कि दोहा कतर में short gun Olympic qualification championship में रजत पदक के साथ महिला स्कीट में भारत के लिए पेरिस 2024 कोटा किसने हासिल किया है? तो किसने किया है? तो महेश्वरी चौहान ने किया है, ठीक है। देखिए, महेश्वरी चौहान ने दोहा कतर में short gun Olympic qualification championship में रजत पदक के साथ महिला स्कीट में भारत के लिए पेरिस 2024 कोटा हासिल कर लिया है, ठीक है। फ्रेंड्स, वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक देखिएगा, ठीक है। उसके बाद अप्रैल महीने से रिलेटेड एक भी क्वेश्चन आपका एग्जाम में नहीं छूटेगा, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या क्या कि 2024 पेरिस ओलंपिक में बैडमिंटन में महिला एकल वर्ग में भारत का प्रतिनिधित्व कौन करेगा? तो कौन करेगा? कौन करेगा? पीवी सिंधु, ठीक है। तो देखिए, दो बार के ओलंपिक पदक विजेता पीवी सिंधु महिला वर्ग में एकमात्र भारतीय खिलाड़ी के रूप में भारत की चुनौती का नेतृत्व करेगी, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि कौन से भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी 2024 पेरिस ओलंपिक में पुरुष युगल वर्ग में प्रतिस्पर्धा करेंगे? तो कौन से युगल करेंगे? तो सात्विक साईराजा रंकरेड्डी और चिराग शेट्टी करेंगे, ठीक है। देखिए, सात्विक साईराजा रंकरेड्डी और चिराग शेट्टी एक स्टार जोड़ी बनाते हैं और पुरुष युगल वर्ग में प्रतिस्पर्धा करेंगे, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या क्या कि 27 अप्रैल 2024 को शंघाई में तीरंदाजी विश्व कप चरण एक में स्वर्ण पदक की हैट्रिक किसने हासिल की? तो किसने की है? तो ज्योति सुरेखा वेन्नम ने की है, ठीक है। देखिए, भारत की ज्योति सुरेखा वेन्नम ने 27 अप्रैल 2024 को शंघाई में तीरंदाजी विश्व कप चरण एक में स्वर्ण पदक की हैट्रिक हासिल कर ली है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि हायरेस फ्रांस में नौकायन में पेरिस ओलंपिक कोटा किसने हासिल किया? तो किसने किया है? नेथ्रा कुमानन ने किया है, ठीक है। तो देखिए, नेथ्रा कुमानन ने फ्रांस के हायरेस में लास्ट चांस रेगेटा में सेलिंग में पेरिस ओलंपिक कोटा हासिल किया। उन्होंने लेडीज डोंगी यानी कि I L C A six में प्रतिस्पर्धा की और 26 अप्रैल 2024 को सड़सठ शुद्ध अंकों के साथ कुल मिलाकर पांचवें स्थान पर रही। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि आधुनिक बैले का पिता किसे माना जाता है और उनके जन्मदिन और अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो कौन है? जीन जॉर्जेस नोवेरे, ठीक है। देखिए, प्रतिवर्ष 29 अप्रैल को मनाया जाने वाला अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस नृत्य की कला के लिए एक वैश्विक श्रद्धांजलि है। चुनी गई तारीख 29 अप्रैल जीन जॉर्जेस नोवरे सत्रह सौ सत्ताईस से अठारह सौ दस के जन्मदिन के साथ मेल खाती है, जिन्हें अक्सर आधुनिक बैले का पिता माना जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि दूसरे चरण के चुनाव के दौरान निम्न में से किस राज्य में सबसे कम मतदान हुआ? तो कहाँ हुआ? उत्तर प्रदेश में हुआ है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए कि कौन से देश एस सी ओ के सदस्य हैं? तो बताइए एस सी ओ के सदस्य देश कौन कौन से? तो देखिए आठ देश जो है शंघाई सहयोग संगठन यानी कि एस सी ओ के पूर्ण सदस्य हैं। तो कौन कौन से? देखिए भारत, कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, रूस, पाकिस्तान, तजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान है, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या क्या कि भारत के रक्षा सचिव कौन है? तो बताइए भारत के रक्षा सचिव कौन है? तो कौन है? गिरिधर अरमाने है, ठीक है। तो देखिए रक्षा सचिव गिरिधर अरमाने ने 26 अप्रैल को कजाकिस्तान के अस्ताना में शंघाई सहयोग संगठन यानी कि एस सी ओ की रक्षा मंत्रियों की बैठक में भाग लिया है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि 26 अप्रैल 2024 को आयोजित लोकसभा चुनाव 2024 के दूसरे चरण में किस राज्य में निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या सबसे अधिक है? तो कहाँ पर है? केरल में है, ठीक है। तो देखिए लोकसभा चुनाव 2024 का दूसरा चरण 26 अप्रैल 2024 को हो रहा है, जिसमें 12 राज्यों और एक केंद्रशासित प्रदेशों के 88 संसदीय निर्वाचन क्षेत्र शामिल होंगे। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि विश्व बौद्धिक संपदा दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? तो बताइए विश्व बौद्धिक संपदा दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? तो 26 अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है। देखिए विश्व बौद्धिक संपदा दिवस हर साल 26 अप्रैल को मनाया जाता है। एक वैश्विक उत्सव है जो यह बौद्धिक संपदा अधिकारों के महत्व पर प्रकाश डालता है। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो उसको लाइक करें एवं दोस्तों के पास भी शेयर कर दें, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई ने किस बैंक को नई क्रेडिट कार्ड जारी करने और ऑनलाइन ग्राहक प्राप्त करने पर तुरंत रोक लगाने का निर्देश दिया है? तो किसको दिया है? तो कोटक महिंद्रा बैंक को, ठीक है। देखिए भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई ने कोटक महिंद्रा बैंक को नई क्रेडिट कार्ड जारी करना तुरंत बंद करने का निर्देश दिया है। आरबीआई ने ऑनलाइन और मोबाइल बैंकिंग चैनलों के माध्यम से नए ग्राहक प्राप्त करने की बैंक की क्षमता को भी सीमित कर दिया गया है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि किस भारतीय फिल्म को कांस फिल्म फेस्टिवल के लिए ला सिनेफ श्रेणी में चुना गया है? तो किसको चुना गया है? सूरजमुखी के बारे में सबसे पहले पता चला है, ठीक है। तो देखिए नाइक की फिल्म विश्व स्तर पर दो हज़ार दो सौ तिरसठ सबमिशन में से चुनी गई 18 शॉर्ट्स यानी कि 14 लाइव एक्शन और 4 एनिमेटेड में से एक है, जो इसे ला सिनेफ अनुभाग में एकमात्र भारतीय फिल्म बनाती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि film sunflower were the first ones to know का निर्देशन किसने किया था? तो किसने किया था? चिदानंद एस नाइक ने किया था, ठीक है। देखिए भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान यानी कि क्या है एफ टी I I के छात्र चिदानंद नाइक को पहचान मिली है क्योंकि उनकी film sunflower were the first ones to know को फ्रांस में सतहत्तरवें कांस फिल्म फेस्टिवल के प्रतिस्पर्धी खंड के लिए चुना गया है।
उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि हम किस तारीख को विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस मनाते हैं? तो कब मना कब मनाते हैं? तेईस अप्रैल को मनाते हैं, ठीक है। देखिए विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस हर साल तेईस अप्रैल को मनाया जाता है। एक यह एक उत्सव है जो किताबों और पढ़ने के आनंद को बढ़ावा देता है। यह प्रमुख लेखकों की मृत्यु की तारीख होती है, जिसमें से William Shakespeare, Miguel de Cervantes और इंका और इंका गार्सिलेसो डे ला वेगा के बारे में बताया गया है, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कि किस किस शहर को 2024 के लिए विश्व पुस्तक राजधानी का खिताब प्राप्त हुआ है? तो किसे हुआ है? तो स्ट्रासबर्ग को हुआ है, ठीक है। तो देखिए विश्व पुस्तक राजधानी प्रत्येक वर्ष यूनेस्को विश्व पुस्तक राजधानी के रूप में से एक शहर का चयन करता है। चुना गया शहर अपनी पहल के माध्यम से दिन के उत्सव की गति को बनाए रखता है। 2024 के लिए स्ट्रासबर्ग के पास यह प्रतिस्पर्धा खिताब है, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या क्या कि हाल ही में विकसित सबसे हल्के बुलेट प्रूफ जैकेट का सफल परीक्षण कहाँ किया गया? तो कहाँ पर किया गया? T B R L Chandigarh में, ठीक है। तो देखिए जैकेट ने बी आई एस, क्या नाम है, बी आई एस सत्रह जीरो पाँच एक दो जीरो एक आठ का अनुपालन करते हुए T B R L Chandigarh में सफल परीक्षण पास कर लिया है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि किस संशोधन अधिनियम ने भारत में पंचायती राज व्यवस्था की स्थापना की है? तो किसने किया? तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा, ठीक है। देखिए राष्ट्रीय पंचायत राज दिवस हर साल 24 अप्रैल को मनाया जाता है, जो भारत में पंचायती राज प्रणाली की स्थापना की याद दिलाता है, जिसने गांव, ब्लॉक और जिला स्तर पर त्रिस्तरीय प्रणाली स्थापित की थी। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कि फीडे कैंडिडेट्स टूर्नामेंट जीतने वाले सबसे कम उम्र के शतरंज खिलाड़ी कौन बने? तो कौन बने? डोमाराजू गुकेश, ठीक है। शॉर्ट में डी गुकेश भी बोलते हैं, ठीक है। तो पूरा नाम क्या है? डोमाराजू गुकेश। तो देखिए भारत के सत्रह वर्ष शतरंज खिलाड़ी डोमाराजू गुकेश ने 22 अप्रैल 2024 को कैंडिडेट्स फीडे कैंडिडेट्स टूर्नामेंट जीतने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी बनकर इतिहास रच दिया है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि कौन सा दिन विश्व पृथ्वी दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो कौन सा दिन मनता है? बाईस अप्रैल को, ठीक है। देखिए विश्व पृथ्वी दिवस हर साल बाईस अप्रैल को मनाया जाता है, जो पर्यावरण संरक्षण के लिए समर्पित एक वैश्विक कार्यक्रम होता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि विश्व पृथ्वी दिवस 2024 का विषय क्या था? तो बताइए विश्व पृथ्वी दिवस 2024 का विषय क्या था? तो क्या था? ग्रह बनाम प्लास्टिक, ठीक है। देखिए पृथ्वी दिवस 2024 की थीम ग्रह बनाम प्लास्टिक है। लक्ष्य 2040 तक प्लास्टिक उत्पादन में 60 प्रतिशत की कमी की मांग करके मानव और ग्रह स्वास्थ्य के लिए प्लास्टिक को समाप्त करना है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि इक्कीस अप्रैल 2024 को मालदीव में हुए संसदीय चुनाव में किस पार्टी ने भारी जीत हासिल की है? तो किस पार्टी ने किया? तो देखिए पीपुल्स नेशनल कांग्रेस यानी कि पीएनसी ने, ठीक है। देखिए पीपुल्स नेशनल कांग्रेस यानी कि पीएनसी ने इक्कीस अप्रैल 2024 को मालदीव में हुए संसदीय चुनावों में छियासठ से अधिक सीटें हासिल करते हुए भारी जीत हासिल कर ली है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि कुश्ती में पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए कोटा किसने हासिल किया है? तो किसने किया है? देखिए विनेश फोगाट, अंशु मलिक और रितिका हुड्डा तीनों ने किया है, ठीक है। तो देखिए भारतीय पहलवान विनेश फोगाट, अंशु मलिक और रितिका हुड्डा ने किर्गिस्तान के बिश्केक में एशियाई ओलंपिक क्वालिफायर में पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए कोटा हासिल कर लिया है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि विनेश फोगाट ने पेरिस ओलंपिक के लिए कोटा सुरक्षित करने के लिए कुश्ती में किस भार वर्ग में प्रतिस्पर्धा की है? तो किस भार वर्ग में प्रतिस्पर्धा की है? तो 50 केजी में, ठीक है। देखिए विनेश फोगाट ने 50 केजी वर्ग में कजाकिस्तान की लॉरा गनकियाजी को 10-0 स्कोर से हराकर जीत हासिल कर ली है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि रोइंग में भारत का पहला पेरिस ओलंपिक कोटा किसने हासिल किया है? तो किसने किया है? बलराज पंवार ने किया है, ठीक है। देखिए बलराज पंवार ने रोइंग में भारत का पहला पेरिस ओलंपिक कोटा हासिल किया है। उन्होंने 21 अप्रैल 2024 को दक्षिण कोरिया का चुंगजू में 2024 में पुरुष एकल स्पर्धा में तीसरा स्थान हासिल करके यह उपलब्धि हासिल कर ली है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कि बिंदेश्वर पाठक को मरणोपरांत कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया? तो कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया? पद्म विभूषण किया गया है, ठीक है। देखिए पद्म विभूषण पूर्व उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू, भरतनाट्यम नृत्यांगना डॉक्टर पद्मा सुब्रमण्यम और बिंदेश्वर पाठक को मरणोपरांत प्रदान किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि पद्म पुरस्कारों की किस श्रेणी को देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में से एक माना जाता है? तो किसे माना जाता है? पद्म विभूषण को माना जाता है, ठीक है। देखिए पद्म पुरस्कार देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में से एक है, जो असाधारण और विशिष्ट सेवा के लिए तीन श्रेणियां पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री में प्रदान किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि भारत में आम चुनाव 2024 का प्राथमिक फोकस क्या है? तो बताइए भारत में आम चुनाव 2024 का प्राथमिक फोकस क्या है? तो क्या है? लोकसभा सदस्यों के लिए मतदान, ठीक है। देखिए भारत 18वीं लोकसभा और चार राज्यों की विधानसभाओं के लिए मतदान शुरू करने के साथ ही दुनिया की सबसे बड़ी लोकतांत्रिक कवायद के लिए तैयारी कर रहा है, जो आम चुनाव 2024 की शुरुआत है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि 18 अप्रैल 2024 को ओडिशा के चांदीपुर में एकीकृत परीक्षण रेंज में क्रूज मिसाइल के सफल परीक्षण में एक बड़ी उपलब्धि के रूप में क्या रेखांकित किया गया? तो क्या किया गया? स्वदेशी प्रणोदन प्रणाली, ठीक है। देखिए रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ ने 18 अप्रैल 2024 को ओडिशा के चांदीपुर में एकीकृत परीक्षण रेंज में एक स्वदेशी प्रौद्योगिकी स्वदेशी प्रौद्योगिकी क्रूज मिसाइल का सफल उड़ान परीक्षण किया है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? तो बताइए अभी वर्तमान में डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? तो कौन है? समीर वी कामत है, ठीक है। देखिए डीआरडीओ के अध्यक्ष डॉक्टर समीर वी कामत ने स्वदेशी प्रौद्योगिकी क्रूज मिसाइल के सफल परीक्षण के लिए पूरी डीआरडीओ टीम की सराहना की है, ठीक है। डीआरडीओ का फुल फॉर्म देख लीजिए क्या था? डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि पहले चरण के चुनाव के दौरान किन दो राज्यों की विधानसभाओं के लिए मतदान हुआ था? तो किन दो राज्यों के लिए हुआ था? तो सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। देखिए सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश की राज्य विधानसभाओं के लिए भी मतदान हो चुका है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि अप्रैल 2024 में भारतीय नौसेना का अगला प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो किसे किया गया है? वाइस एडमिरल दिनेश के त्रिपाठी को, ठीक है। देखिए नौसेना स्टाफ के उप प्रमुख वाइस एडमिरल दिनेश के त्रिपाठी को भारतीय नौसेना का अगला प्रमुख नियुक्त किया गया है। वह एडमिरल आर हरि कुमार का स्थान लेंगे, जो 30 अप्रैल 2024 का सेवानिवृत्त हो रहे हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि एक्सोस्केलेटन प्रौद्योगिकी क्या है? तो बताइए एक्सोस्केलेटन प्रौद्योगिकी क्या है? तो क्या है? पहनने योग्य संरचनाएं जो मानव शक्ति को बढ़ाती है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि निम्न में से किसने तेरहवें यूरोपियन गर्ल्स मैथमेटिकल ओलंपियाड 2024 में रजत पदक जीता है? तो किसने जीता है? तो गुंजन अग्रवाल और संजना फिलो चाको ने, ठीक है। देखिए, भारतीय टीम ने 11 से 17 अप्रैल 2024 तक जस्काल तुबो में आयोजित तेरहवें यूरोपियन गर्ल्स मैथमेटिकल ओलंपियाड 2024 में दो रजत और दो कांस्य पदक हासिल किए हैं। गुड़गांव की गुंजन अग्रवाल और तिरुवनंतपुरम की संजना फिल्लो चाको ने रजत पदक जीते, जबकि हिसार की लादिसा और पुणे की साई पाटिल ने कांस्य पदक जीते हैं। सभी चार प्रतियोगियों ने ई जी एम ओ में पदक हासिल कर लिया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि किस सरकार ने युवाओं को धूम्रपान शुरू करने से रोकने के लिए अप्रैल 2024 में एक ऐतिहासिक धूम्रपान प्रतिबंध का प्रस्ताव रखा है? तो कहाँ की सरकार ने रखा है? ब्रिटिश सरकार ने रखा है, ठीक है। देखिए, ब्रिटिश सरकार ने युवाओं को धूम्रपान शुरू करने से रोकने के लिए एक ऐतिहासिक धूम्रपान प्रतिबंध का प्रस्ताव रखा है। इस विधेयक का उद्देश्य जो है एक जनवरी 2009 के बाद जन्मे व्यक्तियों को तंबाकू उत्पाद बेचना अवैध माना जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि सिविल सेवा परीक्षा 2023 में प्रथम स्थान किसने प्राप्त किया है? तो किसने किया है? आदित्य श्रीवास्तव ने किया है, ठीक है। देखिए, upsc ने 16 अप्रैल 2024 को सिविल सेवा परीक्षा यानी कि सीएसई ने के नतीजे घोषित कर दिए हैं। आदित्य श्रीवास्तव ने पहला स्थान हासिल किया, उसके बाद अनिमेश प्रधान दूसरे स्थान पर और डोनरू अनन्या तीस और डोनरू अनन्या रेड्डी तीसरे स्थान पर रहे हैं। तो देखिए क्या है कि आईएमएफ के अप्रैल 2024 पूर्वानुमान के अनुसार वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए भारत का संशोधित जीडीपी विकास अनुमान क्या है? तो क्या है? 6.8% है, ठीक है। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, शॉर्ट में लिखते हैं क्या? आईएमएफ लिखते हैं, ठीक है। यानी कि आईएमएफ ने 16 अप्रैल 2024 को वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए भारत के सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी फुल फॉर्म क्या था? ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट के विकास अनुमान को बढ़ाकर 6.8% कर दिए, जो इसके पिछले पूर्वानुमान 6.5% से अधिक है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि पंद्रह क्या है कि 15 अप्रैल 2024 को नई दिल्ली में आतंकवाद से मुकाबले पर भारत फ्रांस संयुक्त कार्य समूह की सोलहवीं बैठक के दौरान मुख्य विषयों पर क्या चर्चा हुई? तो क्या चर्चा हुई है? आतंकवाद से निपटने की चुनौतियां, ठीक है। देखिए, आतंकवाद से मुकाबले पर भारत फ्रांस संयुक्त कार्य समूह की सोलहवीं बैठक 15 अप्रैल 2024 को नई दिल्ली में हुई है। चर्चा में भारत विरोधी अलगाववादी गतिविधियों, आतंक के वित्त पोषण, संगठित अपराध और नार्को आतंकवादी नेटवर्क का मुकाबला करने पर भी चर्चा हुई है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 किस शहर में आयोजित की गई थी? तो किस शहर में आयोजित की गई थी? बिश्केक, किर्गिस्तान में, ठीक है। देखिए, भारतीय पहलवान अंजू और हर्षिता ने किर्गिस्तान के बिश्केक में एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में रजत पदक जीत लिए हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि कौन सा शब्द उस घटना का वर्णन करता है जहां किसी देश की जनसंख्या में काफी गिरावट आती है जिससे मृत्यु की तुलना में कम जन्म होता है? तो जनसंख्या पतन, ठीक है। तो देखिए, जन्म दर में काफी गिरावट आई है जिससे मृत्यु की तुलना में कम जन्म हुआ है। 2021 में प्रति दो मृत्यु पर केवल एक जन्म दर्ज किया गया है।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि कौन सा देश गंभीर जनसंख्या गिरावट का सामना कर रहा है? संभावित रूप से जनसंख्या गिरावट का अनुभव करने वाला पहला देश बन गया है, तो कौन है? ग्रीस देश है, ठीक है। देखिए ग्रीस गंभीर जनसंख्या गिरावट का सामना कर रहा है, संभवतः जनसंख्या गिरावट का अनुभव करने वाला पहला देश बन गया है। अन्यथा स्वस्थ युवाओं में हृदय विफलता, स्ट्रोक, रक्त के थक्के और कैंसर के कारण मृत्यु दर में वृद्धि हुई है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि जालियांवाला बाग नरसंहार की तारीख क्या थी? तो क्या तारीख थी? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस थी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, क्या है कि जालियांवाला बाग नरसंहार कहाँ हुआ था? तो कहाँ हुआ था? अमृतसर में हुआ था, ठीक है। देखिए जालियांवाला बाग नरसंहार, जिसे अमृतसर नरसंहार के नाम से भी जाना जाता है, भारतीय इतिहास की एक सुखद घटना थी। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि जालियांवाला बाग में निहत्थे भीड़ पर गोलीबारी का आदेश देने के लिए जिम्मेदार ब्रिटिश अधिकारी कौन था? तो कौन था? जनरल डायर था, ठीक है। देखिए तेरह अप्रैल 1919 को एक ब्रिटिश अधिकारी जनरल डायर ने अपने सैनिकों को पंजाब के अमृतसर के जालियांवाला बाग में एकत्रित निहत्थे भीड़ पर गोलियां चलाने का आदेश दिया था। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जन्मतिथि क्या थी? तो क्या तिथि थी? चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे, ठीक है। देखिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी को हुआ था। कहाँ हुआ था? तो मध्य प्रदेश के महू शहर में हुआ था, ठीक है। देखिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारतीय इतिहास में क्या महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो क्या महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है? तो भारतीय संविधान के वास्तुकार के रूप में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि विश्व क्वांटम दिवस पर किसका स्मरण किया जाता है? तो किसका स्मरण किया जाता है? मैक्स प्लांक का, ठीक है। देखिए विश्व क्वांटम दिवस क्वांटम सिद्धांत के अग्रणी जर्मन भौतिकी विज्ञानी मैक्स प्लैंक की जयंती के रूप में मनाया जाता है, जिन्होंने प्रकाश और ऊर्जा की क्वांटम प्रकृति को समझने के लिए आधार तैयार किया था। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि क्वांटम सिद्धांत के विकास में मैक्स प्लैंक की क्या भूमिका है? तो क्या भूमिका है? तो उन्होंने कुंतीजेद ऊर्जा की अवधारणा पेश की है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि स्वदेशी man portable anti tank guided missile हथियार प्रणाली का परीक्षण कहाँ आयोजित किया गया था? तो कहाँ किया गया था? पोखरण फील्ड फायरिंग रेंज, ठीक है, जो कि राजस्थान में है। देखिए रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ ने तेरह अप्रैल 2024 को राजस्थान के पोखरण फील्ड फायरिंग रेंज में स्वदेशी man portable anti tank guided missile हथियार प्रणाली का सफलतापूर्वक परीक्षण कर लिया है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि इजराइल पर ईरान के हालिया हमले का क्या कारण है? तो क्या कारण है? दमिश्क में ईरानी वाणिज्यिक दूतावास पर इजरायली हमला, ठीक है। देखिए तेरह अप्रैल 2024 को ईरान ने 300 से अधिक ड्रोन और मिसाइलों का तैनात करके इजराइल पर एक अभूतपूर्व हमला किया है। यह हमला एक अप्रैल को सीरिया के दमिश्क में एक ईरानी राजनयिक परिसर पर इजरायली हमले के प्रतिशोध में था। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि ईद उल फितर कब आता है? तो बताइए ईद उल फितर कब आता है? तो देखिए रमजान के अंत में आता है, ठीक है। देखिए ईद उल फितर दुनिया भर में मुसलमानों के द्वारा मनाए जाने वाला एक महत्वपूर्ण त्यौहार है, जो उपवास के पवित्र महीने रमजान के अंत का प्रतीक है। 2024 में भारत में ईद उल फितर 11 अप्रैल को मनाया गया है।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि Q S world university ranking के अनुसार विकास अध्ययन के क्षेत्र में जे एन यू ने विश्व स्तर पर कौन सा स्थान हासिल किया? तो कौन सा स्थान हासिल किया है? तो बीसवां किया है, ठीक है। देखिए विकास अध्ययन के क्षेत्र में जे एन यू ने विश्व स्तर पर बीसवां स्थान हासिल कर लिया है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि किस विषय में जे एन यू भारत में शीर्ष रैंक वाला विश्वविद्यालय बनकर उभरा? तो किस विषय में उभरा है? तो भूगोल, इतिहास, आधुनिक भाषाएं में, ठीक है। देखिए भूगोल, इतिहास, आधुनिक भाषाएं, राजनीतिक और अंतर्राष्ट्रीय संबंध, मानव विज्ञान, अंग्रेजी भाषा और साहित्य और भाषा विज्ञान के विषयों में जे एन यू, देखिए जे एन यू का फुल फॉर्म क्या था? जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, ठीक है। यानी कि जे एन यू देश के शीर्ष रैंक वाले विश्वविद्यालय के रूप में उभरा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि ई वी एम के संदर्भ में वी वी पी एट का मतलब क्या होता है? तो देखिए क्या मतलब होता है? Voter verified paper audit trail, ठीक है। देखिए एम थ्री संस्करण में voter verified paper audit trail यानी कि वी वी पैट प्रणाली शामिल है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि 1990 के दशक के दौरान भारत में किस संगठन ने ई वी एम का विकास और परीक्षण किया है? तो किस संगठन ने किया है? तो देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, ठीक है, और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के द्वारा किया गया है, ठीक है। देखिए 1990 के दशक में राज्य के स्वामित्व वाली इलेक्ट्रॉनिक्स कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के द्वारा विकसित और परीक्षण किया गया है इसका। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि भारत और उज्बेकिस्तान के बीच किस संयुक्त सैन्य अभ्यास का पांचवां संस्करण 15 अप्रैल से 28 अप्रैल 2024 तक उज्बेकिस्तान के टर्मेज जिले में आयोजित हुआ? तो कहाँ पर हुआ था? तो डस्टलिक संयुक्त सैन्य अभ्यास, ठीक है। तो देखिए भारत और उज्बेकिस्तान के बीच डस्टलिक संयुक्त सैन्य अभ्यास का पांचवां संस्करण जो है 15 अप्रैल से 28 अप्रैल 2024 तक उज्बेकिस्तान के टर्मेज जिले में हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि विश्व होम्योपैथी दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है? 10 अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है। देखिए विश्व होम्योपैथी दिवस हर साल 10 अप्रैल को होम्योपैथी के संस्थापक डॉक्टर सैमुअल हनीमैन की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो उसको लाइक करें एवं दोस्तों के पास भी शेयर कर दें, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि विश्व होम्योपैथी दिवस पर किसे सम्मानित किया जाता है? तो किसे सम्मानित किया जाता है? डॉक्टर सैमुअल हनीमैन को, ठीक है। दिवस जर्मन चिकित्सक और रसायनज्ञ डॉक्टर सैमुअल हनीमैन की जयंती पर उनके काम का उनके काम का सम्मान करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि अंतरिक्ष अन्वेषण के लिए 2024 John L Jack Swigert junior पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो किसे सम्मानित किया गया? ISRO Chandrayaan three mission team को, ठीक है। देखिए इसरो चंद्रयान थ्री मिशन टीम को अमेरिका स्थित स्पेस फाउंडेशन के द्वारा अंतरिक्ष अन्वेषण के लिए 2024 John L Jack Swigert junior पुरस्कार से सम्मानित किया गया। पुरस्कार समारोह 8 अप्रैल 2024 को कोलोराडो में अंतरिक्ष संगोष्ठी के वार्षिक उद्घाटन समारोह के दौरान हुआ है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि 9 अप्रैल 2024 को आयरलैंड के सबसे युवा प्रधानमंत्री कौन बने? तो कौन बन गए हैं? तो साइमन हैरिस बन गए हैं, ठीक है। देखिए साइमन हैरिस 9 अप्रैल 2024 को आयरलैंड के सबसे युवा प्रधानमंत्री बने, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि अदानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड के द्वारा विश्व का सबसे बड़ा बिजली संयंत्र कहाँ विकसित किया जा रहा है? तो कहाँ किया जा रहा है? खावड़ा, गुजरात में, ठीक है।
देखिए, Adani green energy limited Gujarat के खावड़ा में 30 गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा संयंत्र विकसित कर रहा है, जो 538 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला है, जो इसे दुनिया का सबसे बड़ा बिजली संयंत्र बनाता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि कौन सी घटना विक्रम संवत 2081 की शुरुआत का प्रतीक है? तो कौन सा है? तो चैत्र शुक्लादि, ठीक है। देखिए, चैत्र शुक्लादि विक्रम संवत 2081 की शुरुआत है। चैत्र शुक्लादि उत्तर भारत के कुछ हिस्सों में हिंदू कैलेंडर के अनुसार नए साल का दिन है। यह चैत्र महीने के पहले दिन पड़ता है, जो हिंदू कैलेंडर का पहला महीना भी होता है, ठीक है। हिंदू कैलेंडर का पहला महीना क्या होता है? चैत होता है, ठीक है, और अंतिम महीना फागुन होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि उगादी को नए साल के दिन के रूप में किन राज्यों में मनाया जाता है? तो किन राज्यों में मनाया जाता है? तो आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटक में, ठीक है। देखिए, उगादी को आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटक राज्यों में नए साल के दिन के रूप में मनाया जाता है। इस दिन लोग अपने घरों को साफ करते हैं, आम के पत्तों से दरवाजे सजाते हैं और उगादी पचरी नामक एक विशेष पकवान तैयार करते हैं, जो जीवन के अलग अलग स्वादों का प्रतीक होता है। देखिए क्या कि गुड़ी पर्व उत्सव के दौरान घरों के बाहर क्या उगाया जाता है? तो क्या उगाया उगाया जाता है? एक सजाया हुआ खंभा, ठीक है। देखिए, गुड़ी पर्व महाराष्ट्र राज्य में नए साल का जश्न है। लोग अपने घरों के बाहर गुड़ी एक सजाया हुआ खंभा लगाते हैं, जो जीत और सौभाग्य का प्रतीक होता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि कौन सा समुदाय चेटी चंड को अपने नए साल के रूप में मनाता है? तो कौन मनाता है? तो सिंधी, ठीक है। देखिए, चेटी चंद सिंधी समुदाय के लिए नया साल है। लोग मंदिरों में जाते हैं, प्रार्थना करते हैं और सामुदायिक दावतों में भाग लेते हैं। यह सिंधी संरक्षक संत झूलेलाल की जयंती मनाता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि मोंटे कार्लो मास्टर्स में मुख्य ड्रॉ मैच जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने? तो कौन बने? सुमित नागल बन गए हैं, ठीक है। देखिए, भारतीय टेनिस खिलाड़ी सुमित नागल ने पैंतीसवीं रैंकिंग वाले माटेओ अर्नाल्डी को हराकर और 8 अप्रैल 2024 को मोंटे कार्लो मास्टर्स में मुख्य ड्रॉ मैच जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि विश्व स्वास्थ्य दिवस 2024 का विषय क्या है? तो क्या विषय? मेरा स्वास्थ्य मेरा अधिकार, ठीक है। देखिए, विश्व स्वास्थ्य दिवस 2024 की थीम है मेरा स्वास्थ्य मेरा अधिकार। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि विश्व स्वास्थ्य दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है? 7 अप्रैल को, ठीक है। देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है कि विश्व स्वास्थ्य दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है? 7 अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है। देखिए, 1948 में विश्व स्वास्थ्य सभा ने उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ पचास से प्रत्येक वर्ष 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सीबीडीटी, ठीक है, के अनुसार करदाता आकलन वर्ष 2024-25 के लिए अपना आयकर रिटर्न यानी कि आईटीआर कब दाखिल कर सकते हैं? तो कब कर सकते हैं? 1 अप्रैल 2024 से, ठीक है। देखिए, सीबीडीटी करदाताओं को 1 अप्रैल 2024 से आकलन वर्ष 2024-25 के लिए आयकर रिटर्न यानी कि आईटीआर दाखिल करने की अनुमति देता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि 8 अप्रैल 2024 को आयोजित परिवर्तन चिंतन त्रिसेवा सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो क्या उद्देश्य था? संयुक्तता और एकीकरण प्रयासों के लिए नए विचार और सुधार उत्पन्न करना, ठीक है।
देखिए, परिवर्तन चिंतन 8 अप्रैल 2024 को नई दिल्ली में एक त्रिसेवा सम्मेलन आयोजित किया गया, जिसका उद्देश्य संयुक्तता और एकीकरण प्रयासों के लिए नए विचारों, पहलों और सुधारों को बढ़ावा देना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या क्या कि भारत के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है? तो कौन है? देखिए, जनरल अनिल चौहान है, ठीक है। देखिए, chief of defence staff general Anil Chauhan की अध्यक्षता में सम्मेलन में सभी त्रिसेवा संस्थानों, सैन्य मामलों के विभाग, मुख्यालय, एकीकृत रक्षा स्टाफ और तीनों सेवाओं के प्रमुख एक साथ आए हुए हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि पेरिस में 2024 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में जूरी सदस्य के रूप में सेवा करने वाली भारत की पहली महिला के रूप में इतिहास रचने के लिए कौन तैयार है? तो कौन तैयार है? बिल्कस मीर तैयार है, ठीक है। देखिए, जम्मू कश्मीर की बिल्कस मीर 2024 में पेरिस में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में जूरी सदस्य के रूप में सेवा देने के वाली भारत की पहली महिला है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समिति यानी कि एमपीसी ने 5 अप्रैल 2024 को रेपो रेट के संबंध में क्या निर्णय लिया है? तो क्या निर्णय लिया है? बरकरार रखा, ठीक है। देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समिति ने 5 अप्रैल 2024 को लगातार सातवीं बैठक के लिए प्रमुख रेपो दर 6.5% पर बरकरार रखी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि रेपो रेट क्या है? तो बताइए रेपो रेट क्या है? तो देखिए, वह दर जिस पर बैंक आरबीआई से धन उधार लेता है, ठीक है। तो देखिए, रेपो दर वह दर होता है जिस पर बैंक जो है वो अल्पकालिक तरलता अंतराल को संबोधित करने के लिए आरबीआई से धन उधार लेता है, ठीक है। और एक होता है रिवर्स रेपो रेट, वो क्या होता है? जब आरबीआई किसी बाकी बैंक से उधार लेता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यानी कि यूपीआई का उपयोग करके कैश डिपॉजिट मशीनों यानी कि सीडीएम के माध्यम से कौन सी नई कार्यक्षमता सक्षम करेगा करेगा तो नगद जमा, ठीक है। देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई जल्द ही यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यानी कि यूपीआई का उपयोग करके कैश डिपॉजिट मशीनों के माध्यम से नगद जमा करने में सक्षम करेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि अप्रैल 2024 में एस एफ सी और डीआरडीओ के द्वारा अग्नि प्राइम की परीक्षण उड़ान कहाँ आयोजित की गई थी? तो कहाँ की गई थी? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप में, ठीक है। देखिए, सामरिक बल कमान और रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ के द्वारा 3 अप्रैल 2024 को डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप जो कि ओडिशा में है से अगली पीढ़ी की बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि प्राइम की सफल परीक्षण उड़ान आयोजित की गई है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि पोंकालियम्मन त्यौहार आमतौर पर किस तमिल महीने में मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है? पंगुनी यानी कि मार्च अप्रैल के बीच में, ठीक है। तो देखिए, तमिलनाडु के ईरोड जिले में श्री पोंकालियम्मन मंदिर यानी कि श्रद्धेय पोंकालियम्मन उत्सव के दौरान पचास हजार से अधिक भक्तों के उत्साह से जगमगा उठा। 3 अप्रैल 2024 यानी कि बुधवार शाम को हजारों हजारों उपासकों ने अपने अटूट विश्वास के प्रतीक के रूप में अग्नि मसाले लेकर एक शानदार जुलूस में एक शानदार जुलूस में भी भाग लिया है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि इंटरनेशनल डे ऑफ कॉन्साइंस यानी कि अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है? तो पाँच अप्रैल को, ठीक है। देखिए इंटरनेशनल डे ऑफ कॉन्साइंस यानी कि अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस हर साल पाँच अप्रैल को मनाया जाता है, जिसका उद्देश्य क्या है? तो जिसका उद्देश्य है दुनिया भर में शांति, सद्भाव और नैतिक निर्णय लेने को बढ़ावा देना। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि चंद्रमा और अन्य खगोलीय पिंडों के लिए प्रस्तावित मानक समय का क्या नाम है? तो क्या नाम है? समन्वित चंद्र समय, ठीक है। देखिए यह, यह निर्देश White House Office of Science and Technology Policy के प्रमुख की ओर से आया है, जिसमें नासा के समन्वित चंद्र समय के लिए 2026 के अंत तक यह एक योजना विकसित करने का निर्देश दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि पृथ्वी आधारित घड़ी और चंद्रमा पर एक व्यक्ति यानी कि प्रति पृथ्वी दिवस के बीच औसत समय का अंतर क्या है? तो क्या है? पृथ्वी आधारित घड़ी यानी कि अंठावन दशमलव सात माइक्रो सेकेंड खो देगा, ठीक है। देखिए एलटीसी स्थापित करने के लिए चंद्र सतह पर परमाणु घड़ियों की तैनाती आवश्यक हो सकती है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि यूपीआई का क्या मतलब होता है? तो बताइए यूपीआई का क्या मतलब होता है? तो देखिए यूनिवर्सल पेमेंट इंटरफेस होता है, ठीक है। यूपीआई का क्या मतलब होता है? तो यूपीआई का मतलब होता है यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस, ठीक है। यानी कि यहाँ पे ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। देखिए 2023 की दूसरी छमाही में भारत में यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यानी कि यूपीआई लेन देन में उल्लेखनीय वृद्धि देखी गई है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि किस प्रकार के लेन देन से 2023 की दूसरी छमाही में यूपीआई यानी कि यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस भुगतान में वृद्धि हुई है? तो किस प्रकार के लेन देन में हुआ? तो व्यक्ति से व्यक्ति लेन देन, ठीक है। किस प्रकार में हुआ? तो व्यक्ति से व्यापारी लेन देन में, ठीक है। तो देखिए व्यक्ति से व्यापारी लेन देन यूपीआई भुगतान की वृद्धि काफी हद तक व्यक्ति से व्यापारी लेन देन के द्वारा संचालित थी। इस अवधि के दौरान इन लेन देन की मात्रा में 77% की वृद्धि और मूल्य में बासठ प्रतिशत की वृद्धि देखी गई है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि कैंसर के लिए भारत की पहली घरेलू जीन थेरेपी का क्या नाम है? तो क्या नाम है? क्या नाम है कि नेक्सकार 19। तो देखिए 4 अप्रैल 2024 को भारत की राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी बॉम्बे में कैंसर के लिए भारत की पहली घरेलू जीन थेरेपी लॉन्च करने के लिए मुंबई का दौरा किया। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि सीआरटी थेरेपी का क्या मतलब होता है? तो क्या मतलब होता है? देखिए chimeric antigen receptor T cell therapy, ठीक है। तो देखिए सीआरटी थेरेपी एक अत्याधुनिक दृष्टिकोण है जो कैंसर कोशिकाओं को लक्षित करने के लिए रोगी की अपनी प्रतिरक्षा प्रणाली का उपयोग करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कि मिस्र में तीसरी बार राष्ट्रपति किसे चुना गया? तो किसे चुना गया है? तो अब्देल फतेह अल सीसी को, ठीक है। तो देखिए अब्देल फतेह अल सीसी ने 2 अप्रैल 2024 को मिस्र के राष्ट्रपति के रूप में तीसरे कार्यकाल के लिए शपथ ले ली है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि अरुणाचल प्रदेश का चीनी नाम क्या है? बताइए अरुणाचल प्रदेश का चीनी नाम क्या है? तो क्या नाम है? जंगनान, ठीक है। तो देखिए हाल ही में चीनी नागरिक मामलों के मंत्रालय ने जंगनान में मानकीकृत भौगोलिक नामों की चौथी सूची जारी कर दी है, जो अरुणाचल प्रदेश का चीनी नाम है। हालांकि भारत इन प्रयासों को अस्वीकार करने के लिए दृढ़ है, इस बात पर जोर देते हुए कि कोई भी नाम बदलने से हमारी सीमाओं के भीतर राज्य की स्थिति में कोई बदलाव नहीं आएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि जैसलमेर जिले के पोखरण फील्ड फायरिंग रेंज में आयोजित भारतीय वायुसेना की सबसे बड़े अभ्यास का क्या नाम है? तो क्या नाम है? गगन शक्ति अभ्यास है, ठीक है। तो देखिए भारतीय वायुसेना एक अप्रैल 2024 से 10 अप्रैल 2024 तक जैसलमेर जो कि राजस्थान में जिले के पोखरण फील्ड फायरिंग रेंज में अपना सबसे बड़ा अभ्यास गगन शक्ति आयोजित कर रही है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी कि एच ए एल ने अप्रैल 2024 में गुयाना रक्षा बल को किस प्रकार के विमान की आपूर्ति की है? तो किस प्रकार के विमान की आपूर्ति की है? तो डोर्नियर 228, ठीक है। तो देखिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी कि एच ए एल ने एक अप्रैल 2024 को गुयाना रक्षा बल की दो डोर्नियर 228 विमान सौंपे हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि उस भारोत्तोलक का क्या नाम है जिसने फुकेत थाईलैंड में I W F विश्व कप में प्रतिस्पर्धा करने के बाद पेरिस ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया? तो कौन है? मीराबाई चानू है, ठीक है। देखिए टोक्यो ओलंपिक पदक विजेता मीराबाई चानू ने पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए क्वालिफाई किया। उन्होंने 1 अप्रैल 2024 को फुकेत थाईलैंड में I W F international weight federation विश्व कप में सफलतापूर्वक प्रतिस्पर्धी करके अपनी योग्यता हासिल कर ली है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि भारत और श्रीलंका के बीच एक पाक जल डमरू मध्य में स्थित विवादित द्वीप का क्या नाम है? तो क्या नाम है? कच्चाथीवू द्वीप है, ठीक है। तो देखिए कच्चाथीवू द्वीप भारत और श्रीलंका के बीच पाक जल डमरू मध्य में स्थित एक विवादित क्षेत्र है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि रोहन बोपन्ना ने 2024 मियामी ओपन में अपनी जीत के साथ कौन सा रिकॉर्ड बनाया? तो कौन सा रिकॉर्ड बनाया? तो देखिए एटीपी मास्टर्स 1000 खिताब जीतने वाले सबसे उम्रदराज व्यक्ति बन गए हैं, ठीक है। तो देखिए रोहन बोपन्ना और मैथ्यू एबडेन ने 30 मार्च 2024 को मियामी ओपन में पुरुष युगल फाइनल जीत लिया है। 44 साल की उम्र में बोपन्ना एटीपी मास्टर्स 1000 खिताब जीतने वाले सबसे उम्रदराज व्यक्ति भी बन गए हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि भारतीय रिजर्व बैंक ने अपना परिचालन कब शुरू किया है? तो कब किया है? तो 1 अप्रैल 1935 को, ठीक है। तो देखिए भारतीय रिजर्व बैंक ने 1 अप्रैल 1935 को अपना परिचालन शुरू किया और 1 अप्रैल 2024 को नब्बेवें वर्ष के उपलक्ष्य में एक समारोह का आयोजन भी किया है। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो उसको लाइक करें एवं दोस्तों के पास भी शेयर कर दें, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कि भारतीय रिजर्व बैंक ने किस संस्था से सरकारी खातों और सार्वजनिक ऋण का प्रबंधन अपने हाथों में लिया है? तो किस संस्था ने लिया है? तो देखिए इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया ने, ठीक है। तो देखिए प्रारंभ में आरबीआई को मुद्रा नियंत्रक से जिम्मेदारियां विरासत में मिली और इसने इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया से सरकारी खातों और सार्वजनिक ऋण का प्रबंधन अपने हाथों में ले लिया। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि किस आयोग की सिफारिशों के कारण भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हुई? तो किस आयोग की सिफारिश के कारण हुआ था? तो हिल्टन यंग कमीशन के कारण, ठीक है। तो देखिए भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई भारत के केंद्र बैंक के रूप में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है, जिसकी स्थापना हिल्टन यंग कमीशन की सिफारिशों के आधार पर की गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई का मुख्यालय कहाँ है? तो कहाँ पर है? तो मुंबई में है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या कि हाल ही में सेनेगल का राष्ट्रपति को किसे चुना गया? तो किसे चुना गया? तो बसीरो डियोमाए फे को, ठीक है। तो देखिए अफ्रीका के सबसे पश्चिमी देश सेनेगल की संवैधानिक परिषद ने राष्ट्रपति चुनाव में विपक्षी उम्मीदवार बासिरो दियोमाए फे की जीत की पुष्टि की है। फ्रेंड्स बस इतना ही था। अप्रैल महीने के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था मैंने इस वीडियो में कवर कर दिया, ठीक है। तो आई होप वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो उसको लाइक करें एवं दोस्तों के पास भी शेयर कर दें, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक अगले मंथ के करंट अफेयर को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।